विंटर्स में मंगोडी की सबजी बनाना तो बनता है मार्केट में भी वैसे मंगोडी आपको इजीली मिल जाती है बट जो स्वात घर की बनीवे मंगोडी का आता है वो बाहर की का नहीं आता और घर पे आप काफी सौफ सी मंगोडी बना सकते हो जिसकी सबजी पांच मिनट स कमें भी बनके तेयार हो जाती हैं, तो उसके लिए हमें चाहिए छिलके वाली मुंगाल, यहाँ पर मैंने 700 ग्राम छिलके वाली मुंगाल ली है, जिसे कम से कम आपको 5-6 गंटे के लिए भिगो देना है पानी में, पानी उपर तक आजाए ना उतना इसे आप भिगो के रख दीजे ओवरनाइट मत भिगो ना 5-6 गंटे आप सुबह उठते ही से भिगो दीजे साथ में हमें चाहिए चमली की डाल तो मेरे पास चमली की डाल अवेलेबल नहीं थी तो मैंने साबुच जो चमला आता ने एकदम छोटा वाला वो ले लिया इसे भी आपको 5-6 गंटे के ल उसका दोसी और ऊच्छे से मसल ये और जितना छिलका निकल सकता है उतना चिलका अ उतना दills कआस दीजे तो इस तरीके से आपकी दाल बनके तैयार हो जाए है कि तो दाल आप देख सकते है णे सब्सक्ता उल्मोस निकल चुका है अब मिक्सर जार में डालके ढलके दर्दर नहीं बनाना, अगर आप स्मूद बना दोगे, तो फिर मंगोडी आपकी उतनी अच्छी नहीं बनेगी, डाल जब पिस जा है, उसके बाद आप चमले को भी पीस लीजे, चमले को पीस ते टाइम आपको थोड़ा सा पानी डालना पड़ेगा, क्योंकि ये मतलब बाइंड हो तो पीस्ते टाइम आपको थोड़ा सा पानी डालना पड़ेगा, ये भी एकदम थिक पिसके तयार हो गया, इसको भी आपको हलका दरदरा पीसना है, अब आती है मेन बात, आप दोनों को मिक्स कर दी जो पांच से साथ मिनट के लिए इसे एक ही डारेक्शन में फेटी, टेस्ट के अकोडिंग नमक, और तीन चमची मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर लिये, जो बहुत ज़्यादा दीकी नहीं होती, बट इसका कलर अच्छा आता है, आप टीखा और नमक अपने टेस्ट के अकोडिंग कम ज़्यादा कर सकते हो, एक चमच सॉप डाली और चमच हींग डाल दिया, अगर हींग ज़्यादा स्ट्रोंग है तो आपको कम डालना है, अच्छे से मिक्स हो जाए, उसके बाद आप चाहे तो हाथ से मंगोडिया निकाल सकते हो, हमारे दर से चूटना बोलते है, आप इसे हाथ से या ऐसे जिप पाउच, अगर आपके पा आपको इस तरीके से इसकी मंगोडिया बना लेने है, थेली से जब आप बनाते हो ना तो काफी एजी हो जाता है बनाना और प्लस आपके हाथ भी गंदे नहीं होते है, और इस वाली दाल की आप पकोडिया बनाऊगे ना वो भी बहुत टेस्टी बनती है, तो अगर आप इ दिन की धूप दिखा दीजे अच्छी वाली धूप दिखा दीजेए, शुबा वाली धूप भी आपको जरूर से दिखानी है, और तीन दिन बाद आपकी मंगोडिया बनके तियार हो जाएगे, साल बर आप इस मंगोडियों को इन्जॉय कर सकते हो, तो आप ये रेसेपी जरूर करना और मुझे कमेंट करके बदाना कि आपने ट्राई करियर आपको कैसी लेगी और आप मुझे इंस्ट्राग्राउम और यूट्यूब पर फोलो कर सकते हो बाइबाइब